फर्जी किसान आंदोलनकारी अब देश का माहौल खरने, खराब करने में लगे हुए हैं और शायद उनको ऐसा करने के लिए उनके जो आका हैं, जो खालिस्तान की सपोर्ट करने वाले लोग विदेशों में बैठे हैं पन्नू जैसे, शायद उन्होंने कहा होगा कि भाई बहुत दिन हो गया प्रदर्शन करते हुए, धरना करते हुए, सरकार कुछ कर नहीं रही, तुम्हें मार नहीं रही, कुछ करो। शायद इसलिए अब Rakesh Tikait का जो भाई हैं वो नरेश टिकैत ने घोषणा की है कि मुझे जिला मुजफ्फरनगर का जो गांव है उस गांव में Sisauli में BJP के कोई नेता ना आए। इस पर संजीव बालियान जो कि उत्तर प्रदेश की Yogi सरकार में मंत्री हैं, उन्होंने पूछा है कि मैं पूछना चाहता हूं इस टिकैत से, क्या Sisauli पाकिस्तान में है, क्यों ना आए। और अब ये चैलेंज हो गया है, एक तरह से चुनौती स्वीकार की है भारतीय जनता पार्टी के विधायक और मंत्रियों ने कि वो Sisauli गांव में जाके दिखाएंगे। और इसीलिए आपको बताएं, अभी हाल ही में एक घटना हुई कि इसी चुनौती के बाद जो सहारनपुर है वहां के उमेश मलिक बुढ़ाना एरिया से विधायक हैं, वो Sisauli में गए थे और जब वो गए तो जो नरेश टिकैत, Rakesh Tikait जो भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता हैं, इन्हीं का भाई है और किसान यूनियन का अध्यक्ष है, उनकी देखरेख में उनके उकसावे पर गांव के कुछ युवकों ने जो ये उमेश मलिक हैं बुढ़ाना के विधायक, इनके ऊपर हमला कर दिया और गाड़ी तोड़ दी, पथराव किया गया, जिसमें कुछ पुलिस वाले और कुछ ये जो मलिक हैं इनके साथ जो गए थे उमेश मलिक के साथ, उन कार्यकर्ताओं को चोट लगी है। इसके बारे में एफआईआर दर्ज की गई है और अब संजीव बालियान जो कि मंत्री हैं Yogi सरकार में, उन्होंने कहा है कि पुलिस इसमें अब कार्रवाई करे। आठ लोगों को नाम दर्ज किया गया है और सोशल मीडिया पर वो बाकायदा कई वीडियो पहले से वायरल हुई हैं जिसमें जो हमला करने वाले हमलावर हैं उनके चेहरे साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं और यह भी दिखाई दे रहा है कि Rakesh Tikait का जो भाई है वो वहां भीड़ को उकसा रहा है दंगे के लिए, हमला करने के लिए। अब ये देखना होगा कि Yogiपुलिस उनके ऊपर क्या कार्रवाई करती है। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपनी तरफ से स्पष्ट संकेत दे दिया है कि अगर ये आतंकी गतिविधि करना चाहें तो ये करें, तो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, विधायक या सांसद या मंत्री इनकी गीदड़ भभकियों से डरने वाले नहीं हैं। भाई इनको याद रखना चाहिए कि कश्मीर के अंदर लाल चौक पे तिरंगा नहीं लहराने देंगे, ये तो आतंकवादियों ने घोषणा करी थी और तब भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, जिसमें मुरली मनोहर जोशी, जिसमें आज के प्रधानमंत्री Narendra Modi, इस चुनौती को स्वीकार करते हुए कश्मीर के लाल चौक पर गए थे। भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है कि जो आतंकवादियों की धमकी से नहीं डरती, वो टिकैत की धमकी से क्या डरेगी? और टिकैत जरूर ये कोशिश कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के चुनाव के आने के पहले वो ये दिखाना चाहते हैं, Sisauli असल में उन्हीं का गांव है और ये कहा जाता है कि भारतीय किसान यूनियन की जो Sisauli है वो राजधानी है, तो ठीक है राजधानी है, लेकिन सवाल ये उठता है कि आप Sisauli के निवासी हो सकते हैं, हो सकता है Sisauli में ज्यादातर भारतीय किसान यूनियन के सदस्य हों, तो फिर क्या वो भारत के बाहर का गांव है? क्या वो गांव पाकिस्तान में है कि वहां जाने के लिए पासपोर्ट वीजा लेना पड़ेगा? तो भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं या जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, क्या वो पाकिस्तानी हैं कि उनको आप ये कह रहे हो कि हमारे गांव में मत आ जाना? भाई गांव में बिजली आ रही है तो वो बिजली कहां से आ रही है? वो इस समय उत्तर प्रदेश की सरकार दे रही है, तो बिजली भी बंद करा दो, Sisauli की बिजली काट दो। मैं तो कहता हूं अगर ये कह रहे हैं Sisauli में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं आ सकते, तो भैया सरकार इस समय भाजपा की है, तो Yogi जी को मैं कहूंगा कि Sisauli गांव की बिजली काट दो, पानी के कनेक्शन काट दो, सड़कें जाम कर दो, जो सड़कें हैं ना फिर Sisauli में ही रहो, Rakesh Tikait और नरेश टिकैत उस गांव को चलाएंगे और वहां के किसान Sisauli के बाहर मत जाना। अरे कमाल कर दिया, Sisauli इस उत्तर प्रदेश का एक गांव है और उस गांव में जाने का अधिकार हर उस व्यक्ति को है जो इस भारत का निवासी है। तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, विधायक, सांसद, मंत्री पाकिस्तान के नहीं है। ये Rakesh Tikait चलन कौन सा चालू करना चाहते हैं? Sisauli के लोग क्या मुजफ्फरनगर नहीं जाते? Sisauli के लोग क्या Delhi नहीं आते? तो क्या आप ये चाहते हो कि Sisauli के लोगों को Sisauli गांव में बंधक बना दिया जाए? आपकी चाल ये नहीं चलेगी, क्योंकि Sisauli के लोगों को समझना होगा। ये दस बीस लोग आज Rakesh Tikait, नरेश टिकैत के कहने से ये बहकावे में आकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को निशाना बना रहे हैं, हमला कर रहे हैं, उनको आने से रोक रहे हैं। लेकिन आपको समझना होगा कि Sisauli एक देश नहीं है कि वहां आप ही जा सकते हो जो टिकैत हैं, बाकी कोई नहीं जा सकता। Sisauli की जरूरत पूरी करता है पूरा देश। वहां के किसान गेहूं बेचते हैं, अनाज बेचते हैं तो शहर में जाते हैं। वहां ट्रैक्टर में पेट्रोल जो आ रहा है वो शहर में भरवाया जा रहा है, बिजली जो आ रही है वो शहर से आ रही है। ऐसा मत करो Sisauli को कि आप Sisauli को पाकिस्तान बना दो, चलने वाली नहीं है। लेकिन Rakesh Tikait और नरेश टिकैत ये चाहते हैं कि ये जो जाट बेल्ट है, इस जाट बेल्ट में आपस में लोगों को लड़ा दिया जाए। ये जो उमेश मलिक विधायक थे ये सहारनपुर के, ये क्या ये किसी और धर्म के थे? नहीं, जाट ही हैं, लेकिन यहां जाट जाट को आपस में लड़ाया जा रहा है। ये कौन सी राजनीति नरेश टिकैत करना चाह रहे हैं? ये Rakesh Tikait कौन सी राजनीति कर रहे हैं कि ये जाटों को आपस में लड़वा रहे हैं? ये बिल्कुल वो कल्चर है जो Congress ने सत्तर साल अपना के रखा कि हिंदुस्तान के लोगों को आपस में बांट के रखो, जातियों में बांटो, धर्म में बांटो, दंगे कराओ, लड़ाई कराओ, ताकि आपकी पूछ चलती रहे। ठीक इसी पैटर्न को ये टिकैत बंधु अपना रहे हैं। ये सोच रहे हैं कि जाटों को आपस में लड़ा दो, गांव-गांव वालों को आपस में लड़ा दो, भाई को भाई से लड़ा दो और BJP के नाम पे और लोकदल के नाम पे लड़ा दो और अपनी राजनीति का उल्लू सीधा कर लो। तो गांव वालों को समझना होगा कि भाई ये नर, जो संजीव बालियान है वो मंत्री हैं तो पूरे उत्तर प्रदेश के हैं, और जो विधायक है वो भाजपा का है, कोई पाकिस्तान का नहीं है। हमारे ही सब भाई हैं, सबको एक दूसरे के गांव में जाने की जरूरत है। क्या Rakesh Tikait और नरेश टिकैत उत्तर प्रदेश के बाकी गांव में नहीं जाएंगे? चुनाव प्रचार आएगा। ये नरेश टिकैत ने घोषणा करी है कि Sisauli में भाजपा वाले ना आए, लेकिन उन्हें मैं पूछना चाहता हूं नरेश टिकैत जी, आप उत्तर प्रदेश के बाकी गांव में क्या नहीं जाएंगे प्रचार के लिए? क्या Rakesh Tikait पूरे भारत में घूमते नहीं फिर रहे? तो जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं या जहां भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जिनकी अधिकता है उन गांव में, तो तुम्हारा घुसना मुश्किल हो सकता है कि नहीं? क्या चाहते हो, दंगे हो? क्या चाहते हो कि आप एक बिल्कुल साफ सुथरा चुनाव ना होने दो, आपको किसी और गांव में ना घुसने दिया जाए, ऐसी घोषणा चाहते हो क्या? नहीं, ये लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। लोकतंत्र का मतलब है कि आप अपनी बात रखिए, आपने रखी, आप Modi को गाली दो, आप Yogi को गाली दो, तो कोई कुछ नहीं बोलता, क्योंकि ये सहनशीलता है। तब आपको कोई गाली तो नहीं दे रहा, आपके गांव में वो मिलने गए और विधायक जा रहे हैं, तो आप क्या घोषणा करते हो कि उनको कोई गांव वाले अपनी शादियों में ना बुलाएं, अपने मरने में ना बुलाएं, उनसे कोई रिश्ता ना करें। अरे नरेश टिकैत जी, आप क्या चाहते हो, किस तरह की राजनीति चाहते हो? क्या वो जाट के रिश्तेदार रिश्तेदारी तोड़ दें? मतलब आप कितना जहर डालना चाहते हो जाति बिरादरी में, आप जहर डालना चाहते हो। मेरठ, मुजफ्फरनगर, शामली, बागपत, बड़ौत, ये जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, इसका अच्छा भला प्यार भरा माहौल आप खराब करना चाहते हो। अरे खालिस्तानी यही तो चाहते हैं कि ये भाई भाई आपस में लड़ें और फिर आतंक की बंदूक इनको थमा दी जाए और यहां उनका शासन हो जाए। तो आप आतंकवादियों को बढ़ावा देना चाहते हो। अभी दंगा हुआ है, अभी इस पर फैसला होना है, लेकिन ये नरेश टिकैत और Rakesh Tikait से इनके गांव वाले पूछें कि भैया Sisauli में अगर भाजपा वालों का आना बंद कर रहे हो तो फिर Sisauli के लोग बिना बिजली रहेंगे क्या? उनकी बिजली काट दे Yogi जी।
सड़कों पे पुलिस फोर्स बिठा दें और बंद कर दें, उनका पानी दाना सब बंद कर दो, भाई Sisauli वाले अपने आप गुजारा चलाएंगे। ऐसा काम चलता है क्या? नहीं चलने का, ये गलत है। और इसलिए हम विरोध कर रहे हैं कि इस बात का विरोध होना चाहिए कि यदि भाजपा वाले ये कहते हैं कि अब नरेश टिकैत और Rakesh Tikait या कोई लोकदल का आदमी, कोई भारतीय किसान यूनियन का आदमी भाजपा वाले गांव में नहीं घुसेगा, क्योंकि गांव भाजपा और Congress और लोकदल के नहीं होते, गांव भारत माता के हैं। तो इसलिए इसको बंटवारा नहीं करना चाहिए। लेकिन ये नफरत की राजनीति अभी Delhi तक आ गई है। अभी आप देखिए Delhi के बॉर्डर पर, गाजीपुर बॉर्डर पर जहां Rakesh Tikait बैठे हैं, वहां Rakesh Tikait तो नहीं थे। घोषणा कर दी 15 अगस्त में तिरंगा लहराने हम तो जाएंगे उत्तराखंड। मतलब इनको शौक चढ़ा हुआ है कि ये पूरे भारत के नेता बन रहे हैं। कभी जाते हैं पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी का चुनाव लड़वाने, कभी जा रहे हैं Maharashtra में, कभी कहीं जा रहे हैं। इनको लगता है देश का प्रधानमंत्री मैं ही बनूंगा अगला। तो सपना देख रहे हैं, पता नहीं सोते में क्या सपना देखते हैं ये कि Modi को हटाने का सपना देख रहे हैं, कभी Yogi को हटाने का सपना देख रहे हैं। इन्होंने कभी भी Congress को हटाने का सपना नहीं देखा, जिन्होंने 70 साल शासन करा और देश के किसानों को बर्बाद करा, कुछ उनके लिए नहीं करा, उनके खिलाफ एक शब्द नहीं बोलेंगे। क्यों? पता नहीं क्यों। खालिस्तान मुर्दाबाद एक बार नहीं कहेंगे, पता नहीं क्यों। Rakesh Tikait से लोग पूछें कि भैया पन्नू यूं कह रहा है कि मैं तिरंगा नहीं लहराने दूंगा, ये तिरंगा भारत माता की शान है, ये भारत की आन बान शान है, जिसके लिए जाटों के ही लड़के सेना में जाट रेजिमेंट अलग से बनी हुई है, अपना तन मन धन से माता की सेवा करने में लगे हैं, भारत माता की, और उसकी रक्षा में लगे हुए हैं। लेकिन आज ये कैसे जाट हुए जो कहते हैं तिरंगा नहीं लहराने देंगे? ये जाट हैं, ये जाट भारत माता की रक्षा करने वाले को जाट कहते हैं, लेकिन भारत माता का अपमान करने वाले को जाट नहीं कहते, जहां तक मुझे जानकारी है। लेकिन ये किस तरह की भाषा बोल रहे हैं? लोग कहते हैं ये खालिस्तानी जो पन्नू है ना, ये तो उसने कहा था कि तिरंगा मत लहराने दो, मैं तुम्हें इतने पैसे दूंगा। कहा था ना 26 जनवरी पे कि जो लाल किले पर तिरंगे की जगह निशान साहिब, यानी जो सिखों का निशान है वो वाला झंडा फहराएगा, मैं उसे 2.5 करोड़ दूंगा। तो अब क्या उसने पैसे की घोषणा नहीं करी, लेकिन लोग अंदर खाने से कह रहे हैं कि अब के भी इन नेताओं को, जो ये किसान नेता बने हुए हैं, इनको पैसे की घोषणा पन्नू ने करी है कि तुम लाल किला हो या बाकी जगह तिरंगा ना फहराने दो तो मैं तुम्हें पैसे दूंगा। ठीक इसी तरह हिंसा कराने के नाम पर भी ये पन्नू पैसे देता है। तो सवाल उठ रहा है, क्या ये किसान नेता हिंसा करने के, दंगे करने के, आपस में लड़ाने के पैसे लेते हैं? लोग कह रहे हैं हाँ जी, कल Delhi के बॉर्डर पे गाजीपुर पे दंगा हुआ, और दंगा किनका हुआ? मेरठ के कुछ युवक आए थे, वो गाड़ियों से आए थे, और इसलिए आए थे कि Rakesh Tikait ने घोषणा करी थी कि गाजीपुर बॉर्डर पर हम तिरंगा यात्रा निकालेंगे। वो अपनी गाड़ी लेके आए और बॉर्डर पे उनके साथ मारपीट हुई। एक लड़के ने बताया लड़ाई क्यों होगी भाई, वो ये कह रहा जी कि इसलिए हो गई कि 500 रुपए एक बंदे के और गाड़ी का पेट्रोल और खाने पीने का इंतजाम, ये सारा हमें कहा गया था फोन पर, लेकिन जब हम गाड़ी लेकर पहुंचे और हमने कहा भाई हमारे पैसे दो, हमें कही थी गाड़ी लाना, पेट्रोल मिलेगा, दारू पानी के पैसे मिलेंगे और तिरंगा यात्रा में तुम्हें जाना है, पेट्रोल के खर्चा मिलेगा, तो यहां पैसे देने को मना कर दिया। और उन्होंने कहा भाई Rakesh Tikait तो यहां है नहीं और जिन्होंने कहा हो उनसे ले लो, तो पैसे नहीं दिए, इसलिए हमारी यहां झगड़ा झड़प हुई, हमारे साथ मारपीट हुई। भाई हम तो अपने घर को वापस आ गए, क्योंकि अगर हमें लालच दे के बुलाया था पैसे के नाम पर, हमारा तेल भी खर्च हुआ और Rakesh Tikait अपने ही अकेले सारे पैसे हजम करने के नियत से लग रहा है, हमें तो पैसे दिए नहीं। अब ये मैं नहीं कह रहा, ये वो लोग कह रहे हैं जिनके साथ मारपीट हुई, जिन्हों के साथ झगड़ा हुआ गाजीपुर बॉर्डर पर। सवाल ये उठ रहा है कि अब जो किसान आंदोलन में Rakesh Tikait के साथ पिछले आठ महीने से यहां डटे हुए थे, अब उनमें ही आपस में झगड़ा हो रहा है, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं अंदर की बातें बाहर आनी अब शुरू हुई हैं। पता लग रहा है, जैसे कि भारतीय किसान यूनियन भानु के अध्यक्ष ने कहा कि Congress सारे इस आंदोलन को फंडिंग कर रही है और ये आतंकवादी गतिविधि में लगे हुए हैं। इस तरह की चीजें अब धीरे धीरे खुल के आएंगी। निश्चित रूप से इनमें आपस में सिर फुटबल होगा और ये धरना अपने आप ही लड़ भिड़ के ये लोग खत्म कर देंगे। Yogi जी का चुनाव, उसका रिजल्ट क्लियर है, Yogi सरकार ही दोबारा बनने जा रही है, पिछली बार से 50 सीट और अधिक ला रही है। ये Rakesh Tikait, नरेश टिकैत कितना ही जहर समाज में घोलने की कोशिश करें, लेकिन जाट बिरादरी में अकलमंद लोग हैं और पढ़े लिखे लोग आज की डेट में हैं, वो समझते हैं कि राजनीति हो रही है और Yogi जी उनके भले में हैं, ना कि उनके नुकसान में। वंदे मातरम।